असलाम वालेकूं गाईज वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल तो आज मैं आप लोगों के सामने लाइं हुए एक इंट्रेस्टिंग सी वीडियो तो आज मैं आप लोगों के साथ मैं सेयर करूंगी कुछ ममी जी के कुछ नए कपड़े तो आप लोग देख लीजिए और म आज ममी जी की अलमारी की सफाई तो मैंने सोचा आप लोगों के शाद उनके कपड़े भी शेयर कर देती हूं तो आप लोग देख लीजिए हमारी ममी जी के बहुत सारे कपड़े हैं तो दिखा देती हूं मैं आज आप लोगों को तो मैंने सूचा थे कि अलवारी के सफाइ भी हो जाएगी जो सारे कपडे बिफुल गए है यानि कि सारे कपडे इसे उधर हो गए है तो इसनी यहां पर सारी कपने निकाल रहे हीं और कि यह सब गोड़ी मुड़ी हो रख्यों है कि प्रवाइब दो नहां तो पार को बार समय को पार को भी जाएब एंग तर घ्राइब भी जान अन्याट जड़ार जाद पहां तो जाड़ को अज़ा है झाल कर दो कर दो कर दो कर दो तो यहां पर मैं सारी कपनों को तैग करती जारी हूं साथ ही साथ आप लोगों को बताती भी जारी हूं कि ममी जी के पास कैसे कैसे सूट है हें पास कि आप लोगों कैसे में तूर के ता हुआ है है Touch कर दो कर दो कर दो तो यहां पर मैंने ममी जी के पार्टी वियर सूट अलग रख दिये हैं और जो आने जाने वारे सूट हैं वो अलग रख दिये हैं हो होनुकि और वो अलग रख दिये हैं और जो डेली उसके कप्डिय के तर हिए जेत लिए ऑने पर दो कि अलग रख दिया हैं जैसे ममी को डूदने में परेशानी होती थी क्योंकिके सारे कपड़े मिक्स है सारे तो अब मैंने अलग-अलग करके रख दिये तो उनको ढूनने में ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी अब मैं दिखा देती हैं आप लोगों को ममी जी की ये वादिसाड़ी जो हमारी ममी जी ने हमारी शादी पहनी थी तो ये मैं आप लोगों को लगा के दिखा देती हूं कि मेरे उपर कैसी लग रही है तो यहां पर मैं आप लोगों को दिखा देती हूं ममी जी की ये वाली सारी जो की पापा जी ने ममी जी को गिफ्ट की थी तो ये जो ममी जी सारी लगा कर देख रहे हैं बहुत ही खूपसाद लगती है इस में गोल्डन लैस लगी हुई है और पीज में अब बीच में भी गोल्डन जार्व कर ता वर्क किया हुआ है तो इस सारी को ममी जी लगा कर दिखा रहे थी तो बहुत चाहद अच्छी लग रही ती और ये हमारे रेस्याप्शन में पहनी थी हमारी ममी जी ने तो अभी में ये जो नई नई साड़ी है ममी की तो वो मैं इस पॉलेथिन में रख रहे हूं जो नई साड़ी है ममीजी की उन साड़ी का मैंने रख दिया है पॉलेथिन में जहते कि आप लग देखी रहे हैं यहां पर रखे हूए है और यह सारे सूट रखे हुए हैं जो आने चानने में पहनने वाले सूट हैं यह यह सारे पेटी कोट रखे हुए हैं अदर कॉर्डल में और इधर रखे हुए हैं पुरानी साड़ीयां ममी की तो यहां पर मैंने रख दिया है इन पॉलेथिन में सबसे नीचे वारे श्रेक्शन में तो यहां पर मैंने ममी जी के कुछ गरम स्वैटर या कुछ गरम कपड़े हैं ममी जी के वो मैंने इन पॉलेथिन में सबस्क्राइब करके रख दिया हैं तो देख लीजें आप लोग किस तरीके से से अधिया है मैंने अलवारी को फिर से यह मैं दिखा दिती हैं जो फुरानी पड़ी चूडियाँ हैं वो रखे हो यह यहां पे और हुआ है तो अब हाते हैं मम्मी की मुस्त इंपोर्टेंट साडी के थो यह है मशनी साडी कि आधि की शाडी जो उन्हें चलावे में जड़ाई गई थी इस साडी में ही मम्मी का निकाह हुआ था और मम्मी हमारे खर की बभू बन गई थी तो यह साडी जो मैं देखा रही हूँ आप लोगों को बहुत ही ब्यूटिबर लग रही है और मुझे तो जादी इच्छे लग रही है क्योंकि देखो शादी के जोड़ा होता है न वो तो बहुत ही ज्यादा ऑसम होता है और मम्मी इतने सालों से उसको इतने अच्छे से लिवाधि दिया हुआ है है ये नीचे का बार्डर है अब लोगत बहुत ही सकते हैं यह बहुत ही जए इन चोंड़ा सा अ बार्डर है और रही किसी शैनिंग एतने गॉल्ड़न कवर्क है पता नहीं इसको साडी को क्या बोलते हैं चंदेरी की बोलते हैं या फिर बनारसि क तो यह इसका पलू आप लोग देख सकते हैं यह इसका पलू है ऐसे तिखा देती हूं तो यह है इसका पलू और यह अब अब बहुत है कि उसरवत और शादी की जोड़े की तो बात ही अलग होती है और ममी अभी तक इसको इतना समाल के रखी है यह मुझे बहुत अच्छा ही बात लगी अच्छा ही बात लगी तो यह चाहिए पिर आगे आने वाली जोपन दिखाएंगे तो अच्छा लगेग उनकी भी शादी की साड़िया है कुछ तो बस तरीक से शैनल के रखी हुई है और अच्छा भी लगता है कोई पुरानी चीज़ें होती ही अपने पास समाल के रखे जाती है जो चीज़ें तो मुझे बहुत अच्छी लगती है पुरानी चीज़ें तो प्लीस आप लोगह कमेंट करते हम जरूरूर बताना के यह द्किन प्ते हमें इस के साथ नहीं का раск twice टैकर झाल